Oxygen sensor, O2 sensor, कुछ भी आप इसको बोल लीजिए, कुछ लोग लैम्बडा सेंसर बोलते हैं, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपकी गाड़ी में और मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि क्या इस सेंसर के खराब होने से सिर्फ और सिर्फ माइलेज कम होती है या फिर कुछ और इफेक्ट भी बढ़ते हैं। तो यहाँ पे मैं बता दूँ सर, ये oxygen sensor आपका लगा रहता है, आपका जो एग्जॉस्ट पाइप होती है वहां पे एक कैटालिटिक कन्वर्टर होता है। कैटालिटिक कन्वर्टर के पहले और बाद में दो सेंसर लगे होते हैं। नॉर्मली जो अभी नई गाड़ियां आ रही हैं उनमें हमेशा आपको दो ही सेंसर मिलेंगे, एक कैटालिटिक कन्वर्टर से पहले और एक कैटालिटिक कन्वर्टर के बाद में। और कुछ जो पुराने मॉडल्स थे बी एस थ्री मॉडल्स में ये एक ही सेंसर आता था खाली, ठीक है। जैसे ऑल्टो ले लेंगे आप, 1.1 लीटर वाली ऑल्टो आती थी या वैगनर आती थी, तो उसमें एक ही सेंसर मिलता था आपको, अपस्ट्रीम सेंसर। तो दो होते हैं, एक अपस्ट्रीम एक डाउनस्ट्रीम। अपस्ट्रीम सेंसर का काम होता है आपकी फ्यूल रेशो को सेट करना, वो सिग्नल आपका प्रोवाइड करता है फ्यूल रेशो सेंड करने का। और डाउनस्ट्रीम वाला जो होता है वो आपका एफिशिएंसी नापता है आपके कैटालिटिक कन्वर्टर की। मतलब अगर अपस्ट्रीम सेंसर जो है वो ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपकी गाड़ी में। मतलब देखा जाए तो जो पहले लगा होगा अपस्ट्रीम, मतलब जो कैटालिटिक कन्वर्टर के पहले लगा होगा, मतलब एग्जॉस्ट, जैसे ही आपकी एग्जॉस्ट पाइप आपके इंजन से निकलेगी वहीं पे जो है सेंसर लगा होगा, ऊपर वाला सेंसर वन बोल लीजिए, बैंक वन बोल लीजिए, जो भी आप बोलना चाहें इसको, वो आपका जो फ्यूल रेशो है उसको सेट करने का काम करता है, उसको जो है वो आगे पीछे एडजस्ट करने का काम करता है। अब ये करता कैसे है? देखो सर, जब भी हमारा फ्यूल जो है गाड़ी में बर्न होता है, मतलब इंजन हमारा चल रहा है, उसमें फ्यूल बर्न होगा तभी इंजन चलेगा हमारा, तभी स्टार्ट रहेगा। तो फ्यूल बर्न होने के बाद में रेजिड्यूल जो है वो गैसेस निकलती हैं वहां से। Let us suppose कि फ्यूल ज्यादा फेंक रही है गाड़ी, आपके इंजेक्टर जो है फ्यूल ज्यादा सप्लाई कर रहे हैं, एयर वहां पे कम है, फोर्टीन टू वन की रेशो रहती है, एयर वहां पे मान लो कम है और फ्यूल की रेशो ज्यादा है, तो वो सही तरीके से बर्न नहीं हो पाएंगी। तो बर्न नहीं होगी तो क्या होगा, काला धुआं निकलेगा आपके वहां से, इंजन में से काला धुआं निकलेगा और वो होके जाएगा आपकी एग्जॉस्ट पाइप में से थ्रू इसके। यहाँ पे छोटे-छोटे होल्स बने रहते हैं इसके अंदर में, सेंसर के अंदर में छोटे-छोटे छेद बने रहते हैं, उसी के अंदर में से होके ये निकलता है। तो ये सेंसर नापता है कि उस जो एग्जॉस्ट में से आपकी जो गैसेस निकल रही हैं उसमें कितना अमाउंट ऑक्सीजन का है। जितना कम अमाउंट जो है वो ऑक्सीजन का वहां पे रहेगा, मतलब उतनी कम आपकी इंजन की एफिशिएंसी है। फिर ये सिग्नल भेजेगा आपके ईसीयू को कि भैया ऐसा है, धुआं यहाँ पे ज्यादा आ रहा है और मेरे को लग रहा है कि सही तरीके से वहां पे कंबशन सेट नहीं हो रहा है, तो तुम एक काम करो, फ्यूल की रेशो कम कर दो, ठीक है, थोड़े कम कर दो और एयर की रेशो हल्की सी बढ़ा दो। तो ये रेशो को ऊपर नीचे करता है, उस हिसाब से आपका एडजस्टमेंट होता है। अब बात आती है कि ये फ्यूल इकोनॉमी को कम करता है या नहीं करता है। हंड्रेड परसेंट अगर ये खराब हो जाता है तो कि सिर्फ और सिर्फ माइलेज ही कम होती है या फिर इसके अलावा कुछ और फर्क पड़ता है। तो मैं बता दूं सर, सबसे बड़ा जो दिक्कत होती है इसके खराब होने से वो होती है आपके कैटालिटिक कन्वर्टर को।
आपका जो कैटालिटिक कन्वर्टर होता है गाड़ी का बहुत महँगा होता है तो इसकी वजह से कैटालिटिक कन्वर्टर खराब होता है। तो ये खराब होने पे आपकी फ्यूल इंजेक्टर जो है वो ज़्यादा वहाँ पे फ्यूल सप्लाई कर रहे होंगे, ठीक है। फ्यूल सप्लाई ज़्यादा हो जाएगी, मतलब वहाँ पे फ्यूल कम क्वांटिटी में बर्न हो पाएगा। अब कम क्वांटिटी में बर्न होगा तो आपकी एग्जॉस्ट गैसेस के साथ में वो जाएगा आपके टेल पाइप में, ठीक है, मतलब एग्जॉस्ट से होके निकलेगा, आपके साइलेंसर से होके निकलेगा वो। साइलेंसर के बीच में क्या लग रखा है, कैटालिटिक कन्वर्टर। और फ्यूल जब है जो कैटालिटिक कन्वर्टर में जाएगा, कैटालिटिक कन्वर्टर जो होता है बहुत ज़्यादा गर्म टेम्परेचर पे काम करता है, बहुत ऑलरेडी वो बहुत हीटेड होता है। तो उसमें जब फ्यूल पहुँच जाएगा, मतलब पेट्रोल उसमें पहुँच जाएगा, तो वो वहां पे बर्न होगा। और ज़्यादा बर्न होने के कारण में, कैटालिटिक कन्वर्टर में इतनी ज़्यादा हीट होने के कारण वहां पे जो मेटल सब्सटेंसेस लग रखे हैं वो उनको मेल्ट होने के चांसेस रहते हैं। चांसेस क्या रहते हैं, मेल्ट हो जाते हैं यार, वो सिंपल सी बात है। तो पहली चीज़ तो कैटालिटिक कन्वर्टर आपका खराब होगा और ये तो महंगा खर्चा हो गया। दूसरा मैं आपको बता दूं, आपकी गाड़ी में रफ आइडलिंग, ठीक है, मतलब आरपीएम अप डाउन हो रहे हैं, ठीक है, रफ आइडलिंग है वहां पे, मिसिंग है आपके इंजन में, या फिर आपकी गाड़ी लॉन्ग क्रैंक ले रही है, बहुत लंबी क्रैंक ले रही है, तब भी आपका जो है oxygen sensor खराब होने के कारण ये चीजें होती हैं। क्यों होता है? क्योंकि फ्यूल वहां पे ज्यादा जाएगा, एयर वहां पे कम जाएगी, तो वहां पे जब आप चाबी करेंगे, स्टार्ट करेंगे इंजन को, तो वो बर्न नहीं कर पाएगा उसको, और वहां पे आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो पाएगी, ये स्टाल करेगी, मतलब रुक रुक के चलेगी, ऐसे हेजिटेट करेगी। तो आपको लगेगा कि मैं एक्सीलेटर दे रहा हूं पर यार पावर नहीं आ रही गाड़ी में। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ इसके कारण फ्यूल इकोनॉमी कम होगी आपकी गाड़ी की। तो ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है और ये बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं, क्योंकि ये सेंसर ही आपकी गाड़ी की टाइमिंग को चेंज कर देता है, इंटरवल को चेंज कर देता है कि किस टाइम पे कंबशन स्ट्रोक लगेगा, किस टाइम पे एग्जॉस्ट स्ट्रोक लगेगा, उसको भी ये चेंज कर देता है अगर ये खराब हो जाए तो। तो ये छोटी सी चीजें आपको ध्यान रखनी है, क्योंकि ये भी बहुत महंगा आता है। अब ये क्यों खराब होता है, इसको कैसे चेक किया जाता है और मतलब किस तरह से इसकी डायग्नोसिस की जाती है घर पे बैठे आराम से मल्टीमीटर से, कितनी तरह के ये सेंसर आते हैं, क्योंकि चार वायर फोर वायर सेंसर आता है, कोई टू वायर होता है, कोई थ्री वायर होता है, सिंगल वायर सेंसर भी होता है। इस सेंसर के अंदर में ऐसा क्या होता है जो ये सेंस करके बताता है, ये सारी चीजें आपको मैं डिटेल में कवर करके बताने की कोशिश करूंगा एक और वीडियो में। तो आपको ध्यान यही रखना है, अगर ये सेंसर खराब हो जाता है, अगर इसके कोड्स आपको आ रहे हैं, वो सारे कोड्स आपको मैं आगे वाली वीडियो में बताऊंगा कि P zero one three five ये सारे सात सौ पंद्रह ये कोड जब आते हैं आपकी गाड़ी में, चेक इंजन लाइट आ जाती है, उसके बाद में अगर इससे रिलेटेड अगर कोड्स आ रहे हैं तो आपको सावधान होना बहुत जरूरी है। ये अगली वीडियो में डिस्कस करूंगा आपके साथ में, प्रैक्टिकली आपको इसको चेक करके दिखाऊंगा और ये भी बताऊंगा कि कैसे ये वर्क करता है, किस तरह से वोल्टेज अप डाउन होती है, ये सारी चीजें आपको मैं चेक करके बताऊंगा। तो आशा करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।